तो दोस्तों फाइनले मुझे दरिगा मिल गया है कि कैसे आप अपने वीडियो को इंस्टेंटली MP3 में करनोड कर सकते हो इसे बहुत बहुत होता है कि हमें अपने वीडियो को MP3 में करनोड करनो होता है तो इसके लिए हम लोग यह तो cloud software यूज करते हैं यह तो कोई offline software यूज 73 इसका file size है तो आप file size से डरे ना क्योंकि file size उतने ही रहने वाली है बड़ी MP3 में हो जाएगा जिसको आप हमने काम में ले सकते हो वैसे भी आपके पास wifi तो ही आप जाओगे कहां पर जाओगे आपको जाना पड़ेगा अपने file manager में ठीक है मैं जाता हूँ सर्च कर लेता और आपको जाना है view में ठीक है view में जाने के बाद आपको दिखेंगा है यहाँ पर hide extension for known file type आपको उसे uncheck करना है apply कर दिना है यह Windows 11 और Windows 10 दोन में काम करेगा और किसी भी Windows में काम करेगा ठीक है आपको दिख गया MP4 आपको simply यह करना है आपको यह file type में जाना है file extension में जाना आपको simply से MP3 कर दिना है और यह पूशे का are you want to show आपको yes करना है now this is converted into MP3 alright this is converted into MP3 यह अभी भी convert नहीं हुआ है actually यह MP3 में हो चुका है बट वीडियो भी show कर रहा है तो इसे मैं play कर सकता हूँ इस तरीके से आपको दिखाता हूँ open with open with मैं कर सकता हूँ इसे media play तो यह media play में भी work करेगा actually इसका file type changes चुका है तो आप इसे MP3 में export import कहीं भी use कर सकते हूँ ठीक है all right तो यह बिल्कुल चेंज चुका है आप इसको use मिने सकते हूँ और file type वह रहने वाली है आप के पास wifi है बट आप समय ने जेना चाहते हूँ conversion में जहने ने करना चाहते हूँ तो यह तरीका है इस last time में एक cloud software open कर लिया था किसी भी size को resize करने के लिए तो मैंने image को put किया क्योंकि ideogram में use कर रहा हूँ ideogram में जो resolution है वो 16 by 10 का है तो मैं 60 by 9 चाहिए चुकि जब मैं YouTube में thermal पर जाओ वो fit हो जाए तो इसके लिए मैंने use किया simple image resizer तो यहाँ पर डालो फिर इसको change करो इतना तो फिर मैं आपको next video बदाऊंगा कैसे आप resize कर सकते हो within a computer ठीक है मिलते है next video में